सभी परिजनों को मेरा धर्मराज yudhishthir का प्रणाम। केशव, सादर प्रणाम।
dharmkshetra की सभा में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, आज हमारे समक्ष हैं धर्मराज yudhishthir, और आज इस सभा में कुछ नया होगा, कुछ ऐसा जो आज तक कभी नहीं हुआ। धर्मराज yudhishthir के जीवन में उनसे पहले भी प्रश्न पूछे गए। आपको तो स्मरण ही होगा धर्मराज।
जी महाराज, क्योंकि वो सरोवर एक यक्ष का था और वो हमारी परीक्षा लेना चाहता था। उसने मुझसे कुछ प्रश्न पूछे और मेरे उत्तर सुनकर यक्ष प्रसन्न हुए और मेरे भाइयों को जीवन दान मिल गया।
और उन्हीं प्रश्नों के उत्तर में छुपे हैं आप पर लगे आरोप।
आज dharmkshetra की इस सभा में धर्म के सबसे बड़े ज्ञाता पर आरोप लगने वाले हैं अर्जुन। हर उत्तर ध्यान से सुनना।
किंतु केशव, भैया को घबराने की क्या आवश्यकता है? उन्हें तो सब ज्ञात ही है।
ज्ञान एक ऐसी वस्तु है अर्जुन, जैसे ही एक मनुष्य को लगता है कि उसके पास वो है, उससे वो चली जाती है।
मैं समझा नहीं केशव।
अभी देखना।
यक्ष ने आपसे पूछा था, सच्ची क्षमा किसे कहते हैं?
शत्रुता कितनी भी बढ़ती जाए, उसे अनदेखा कर अपने भीतर के द्वंद्व को भुला देना, वही सच्ची क्षमा होती है। इसका अर्थ यह है कि जो अपने बरसों पुराने शत्रुओं को भी क्षमा कर दे, उनकी भूल को अनदेखा कर दे, उसी मनुष्य ने क्षमा का असली अर्थ जान लिया है। हाँ धर्मराज, तुम्हारा उत्तर सही है।
शत्रुओं को क्षमा कर देना, यही कहा था ना आपने? और यही है आप पर लगा पहला आरोप। और इस आरोप की पुष्टि के लिए मैं बुला रहा हूं महाराज धृतराष्ट्र को।
प्रणाम महाराज धृतराष्ट्र।
महाराज धृतराष्ट्र, धर्मराज yudhishthir पर पहला आरोप है कि उन्होंने क्षमा शब्द का अर्थ जाना ही नहीं। क्या यह आरोप सत्य है? और क्या आपके पास इस बात का कोई प्रमाण है?
महाराज, जब दुर्योधन यहां पर आया था तो मैंने उसके सभी प्रश्नों के उत्तर दिए थे, किंतु आज मुझे यह नहीं समझ आ रहा है कि महाराज मुझसे क्या प्रश्न करने वाले हैं।
कुछ ऐसा धर्मराज जो अब तक आपसे किसी ने नहीं पूछा होगा। पूछिए महाराज।
महाराज चित्रगुप्त, मुझे कुछ अधिक नहीं पूछना है। मैं yudhishthir से बस इतना पूछना चाहता हूं, क्या वो सच्चे धर्मराज हैं?
हां महाराज।
तुमने तो यक्ष प्रश्न के उत्तर भी दिए थे, कदाचित तुम तो धर्मराज ही हुए। तुमने कुछ ही क्षण पहले इस सभा में सबके सामने कहा धर्मराज कि अपने शत्रुओं को क्षमा करने से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, किंतु मेरे पुत्रों से बड़ा शत्रु तुम्हारा और तुम्हारे भाइयों का कोई और नहीं था।
हां महाराज।
तो तुम उन्हें क्षमा क्यों नहीं कर पाए yudhishthir?
पिताश्री, ये आप क्या कह रहे हैं? मेरे लिए क्षमा की भिक्षा मांगने की कोई आवश्यकता नहीं है।
मैं अभी क्षमा नहीं मांग रहा हूं। मैं उस समय की बात कर रहा हूं जब युद्ध प्रारंभ होने की स्थिति में था, समझे तुम?
और आप क्षमा मांगने गए थे, वो भी इन पाखंडियों से। पिताश्री, क्यों किया आपने ऐसा? आपकी ऐसी दुर्बल मनोस्थिति के कारण ही हमारी सेना का मनोबल दुर्बल था। जब हस्तिनापुर के सम्राट ही क्षमा मांगते घूमते रहेंगे तो हमारी सेना को जीत का आश्वासन कौन दिलाता?
दुर्योधन, पिता हैं वो तुम्हारे, अपने आचरण को मत भूलो।
मुझे मेरे पिता से कैसे बात करनी है ये तुम मुझे नहीं सिखाओ धर्मराज।
धर्मराज, महाराज धृतराष्ट्र ने कहा कि वो आपसे क्षमा मांगने आए थे, किंतु आपने उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया। क्या यह सत्य है धर्मराज?
यह सत्य है महाराज, और एक सत्य यह भी है कि मैं वो दिन आज भी नहीं भूला हूं।
प्रणाम महाराज।
जीते रहो पुत्र।
आइए।
महाराज, आप इतनी रात गए?
बस यही रात तो बची है पुत्र। कल का सूरज तो हमारे लिए एक ऐसी अग्नि लेकर आएगा जो इस कुल को, हम सबको भस्म करके ही शांत होगी।
युद्ध तो हम भी नहीं चाहते हैं महाराज, किंतु
किंतु क्या पुत्र, किंतु क्या? वो छोटा है तुमसे, और ये बात तो तुम भी जानते हो कि यदि कोई छोटा हट पकड़ ले तो बड़ों को तो उसे समझना चाहिए ना। मैं मानता हूं कि आजीवन उसने तुम्हारे साथ, तुम्हारे भाइयों के साथ जो कुछ भी किया वो उचित नहीं था। मैं मानता हूं। मैं ये भी मानता हूं कि उसने संधि प्रस्ताव को ठुकराकर,
संधि प्रस्ताव।
अर्थात तुमको पता ही नहीं कि केशव संधि प्रस्ताव लेकर आए थे। कोई बात नहीं पुत्र, जाने दो। अब सत्य तो यह है कि दोनों ओर की सेनाएं तैयार हैं युद्ध करने के लिए। वहां मेरा पुत्र अपने शिविर में अपने भाई और अपने मित्र के साथ बैठा कल की प्रतीक्षा कर रहा है, किंतु वो ये नहीं जानता है कि एक पिता के हृदय पर क्या बीत रही है।
जब चाहो ऑन हो जाओ, एपिक ऑन चलाओ। Download the Epic On app.